आज हम रिलेटिव एरर और परसेंटेज एरर के ऊपर कुछ न्यूमेरिकल्स करेंगे। जैसे हमारे पास सबसे पहला न्यूमेरिकल है, A physical quantity x is calculated from the relation x is equal to a square b cube c under d. If the percentage error in A, B, C, D are 2%, 1%, 3% or 4% respectively, what is the percentage error in x? तो यहाँ पे आपको परसेंटेज एरर दिए गए हैं, ए बी सी डी के सारे परसेंटेज एरर निकाल के दिए हुए हैं। आपने इनका यूज करके x के अंदर परसेंटेज एरर निकालना है। तो ये हमारा क्वेश्चन है। तो कैसे सॉल्व करेंगे? सबसे पहले हम x की वैल्यू लिखेंगे जो आपको गिवन है, फिर हमें x का रिलेटिव एरर का फॉर्मूला निकालना है। तो हमें पता है what is the relative error, absolute error, mean of absolute error upon true value. तो एब्सोल्यूट एरर हमारे पास क्या आएगा x का, डेल्टा x, और इसकी ट्रू वैल्यू तो x ही है, ठीक है। अब राइट साइड में भी आपने सिमिलर वे में फॉर्मूला फॉलो करना है। A का क्या होगा, delta A by A, B का क्या होगा, delta B by B, C का क्या होगा, डेल्टा सी बाय सी, और डी का क्या होगा, डेल्टा डी बाय डी। अब सबसे पहली बात जो इसमें नोट करने वाली है वो ये है कि भले ही सी और अंडर डी आपके डिवाइड में है, लेकिन मैंने आपको शुरू में कहा है कि आपकी इक्वेशन जैसे मर्जी हो, डिवाइड हो, मल्टीप्लाई हो, ऐड सब्ट्रैक्ट जो मर्जी हो, आपने उसको क्या करना है, हमेशा ऐड ही करना है, ठीक है। एरर हमेशा ऐड ही होता है। तो आपने इस चीज को भूल जाना है कि ये डिवाइड में है, आपने सबको ऐड ही करना है, ठीक है। ये चीज सबसे इंपॉर्टेंट इसके अंदर। और दूसरी बात यह है कि जो पावर है उसको आपने फ्रंट में लाके मल्टीप्लाई कर देना है। जैसे यहाँ ए स्क्वायर है तो आपने इसको टू इंटू कर दिया, जब बी क्यूब है तो आपने थ्री इंटू कर दिया, सी के साथ कोई पावर नहीं है तो एज इट इज लिख देना है उसको, और डी की पावर वन बाय टू है, अंडर रूट का मतलब वन बाय टू होता है, तो प्लस वन बाय टू करना है, माइनस नहीं करना है इसको कि ये डिवाइड में है, ये हमेशा ही प्लस होगा, तो प्लस पावर नहीं है वन बाय टू, तो उसको आपने वन बाय टू से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो अब इसके बाद जब ये फॉर्मूला आपने बना लिया, ये आपने इक्वेशन लिख ली, उसके बाद हम परसेंटेज एरर का फॉर्मूला लगाएँगे। तो परसेंटेज एरर में कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है। रिलेटिव एरर को अगर मैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो वो परसेंटेज एरर बन जाता है। तो जैसे आपने डेल्टा एक्स बाय एक्स को हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया, वैसे डेल्टा ए बाय ए को हंड्रेड से कर दो, डेल्टा बी बाय बी को भी हंड्रेड से कर दो, इस तरह सी और डी को भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब आपको जो delta A by A into hundred है, मतलब इसका मतलब क्या हुआ, delta A by A into hundred, इसका मतलब हुआ परसेंटेज एरर इन ए। और इसका क्या मतलब हुआ, delta B by B into hundred. आपने थ्री और टू छोड़ देने हैं क्योंकि वो मल्टीप्लाई में है। आपका ध्यान अब कहां पे होना चाहिए, delta B by B into hundred. इसी तरह यहाँ delta C by C into hundred और यहाँ पे delta D by D into hundred. तो ये आपके परसेंटेज एरर हैं ए, बी, सी और डी में, ठीक है। जो आपको गिवन है, आपको ऊपर दिया गया है कि परसेंटेज एरर कितने दिए गए हैं इसमें, two percent, one percent, three percent, four percent. तो आपने डेल्टा ए बाय ए की जगह क्या लिखना है, इंटू हंड्रेड की जगह क्या लिखना है, टू परसेंट। और delta B by B into hundred की जगह क्या लिखना है, one percent. Delta C by C into hundred की जगह क्या लिखना है, थ्री परसेंट। इसी तरह delta D by D into hundred की जगह फोर परसेंट लिखना है, ठीक है। तो आपका जो इक्वेशन है वो क्या बन जाएगा, two into two four percent, three into one three percent, ये थ्री रहेगा और इसको काटेंगे तो ये टू परसेंट रहेगा। तो आंसर आपका आ जाएगा प्लस माइनस ट्वेल्व परसेंट। तो इसको आपने ध्यान से करना, बड़ा इंपॉर्टेंट रिलेशन है, क्वेश्चन है, इसमें आपको बहुत सारे इक्वेशन एक साथ सॉल्व हो रही है। इसके बाद हमारे पास दूसरा एक और क्वेश्चन ऐसा ही आता है। ये हमने रेजिस्टेंस ओम्स लॉ अपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा, अभी आप पढ़ के आए हैं। The resistance R is equal to V upon I, ठीक है। ये आपको रेजिस्टेंस दी गई है, where V is equal to 100 plus minus five volt, I is equal to 10 plus minus point two ampere. तो पोटेंशियल डिफरेंस आपका वोल्ट में होता है और करंट आपका एम्पियर में होता है। पहले तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। फिर जब परसेंटेज एरर निकालेंगे तो आपने याद रखना है कि मैंने आपको पहले भी कहा था 100 प्लस माइनस फाइव का मतलब क्या हुआ, 100 है ट्रू वैल्यू और प्लस माइनस फाइव क्या है एरर, ठीक है। इसमें ट्रू वैल्यू क्या है 10 और प्लस माइनस पॉइंट टू क्या है एरर। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले ओम्स लॉ का यूज करना है। तो रेजिस्टेंस क्या होती है ओम्स लॉ में, we upon आई, ठीक है। ये आपको याद होनी चाहिए, नहीं तो आप ये क्वेश्चन कर नहीं पाओगे अदरवाइज। वैसे आपको दिया भी हुआ है लेकिन कई बार एग्जाम में नहीं दिया होता, तो आपको पता होना चाहिए what is R, V upon I. तो रिलेटिव एरर इन आर क्या हुआ, अभी हमने किया जैसे पहले डेल्टा आर बाय आर, वैसा वी का कितना हुआ डेल्टा वी बाय वी, और आई का कितना हुआ plus delta I upon I. Again मैंने क्या कहा, डिवाइड है लेकिन आपने एरर हमेशा क्या करने हैं, ऐड ही करने हैं। तो ये रिलेटिव एरर है, किसका, relative error of R, relative error of V and relative error of I, ठीक है। अब डेल्टा वी की वैल्यू कितनी होगी, ये हुआ एरर, डेल्टा वी में एरर कितना है फाइव, और वी क्या है उसकी ट्रू वैल्यू, तो ट्रू वैल्यू कितनी है हंड्रेड, तो फाइव अपॉन हंड्रेड। यहाँ पे वैसे ही पॉइंट टू बाय टेन, इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सेवन बाय हंड्रेड। तो ये तो हुआ रिलेटिव एरर, लेकिन पूछा क्या गया है आपसे परसेंटेज एरर। तो परसेंटेज एरर में हम क्या करते हैं, रिलेटिव एरर को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो लेफ्ट साइड को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर रहे हो इसलिए राइट साइड को भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। राइट साइड को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा प्लस माइनस सेवन परसेंट, ठीक है।
एक बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन और मैं आपको दे रहा हूँ, लेकिन कई बार सिंपल क्वेश्चन एग्जाम में बड़े डिफिकल्ट हो जाते हैं। आपको एक इक्वेशन दी गई है और उसका रिलेटिव एरर निकालने के लिए दिया गया है। इक्वेशन दी गई है ए की power four, B raise to power one by three, C D raise to power three by two, ठीक है, डी की पावर थ्री बाई टू है। तो आपको इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है कि आप रिलेटिव एरर निकालो। तो सबसे पहला कंफ्यूजन तो पेपर में ये हो जाता है कि हमारे पास तो कोई वैल्यू दी गई, दी नहीं गई है, फिर रिलेटिव एरर कैसे निकालेंगे। तो आपसे जस्ट उन्होंने फॉर्मूला पूछा होगा, तो फॉर्मूला आपने सीधा लिख देना है, जेड का क्या आ जाएगा, delta Z by Z, relative error आपको पता है, ठीक है, प्लस माइनस, अब यहाँ पे पावर कितनी है फोर, तो फोर से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, और ए का रिलेटिव एरर क्या होगा, delta A by A, B का वैसे ही पावर कितनी है वन बाय थ्री, और रिलेटिव एरर क्या होगा, delta B by B, C की कोई पावर नहीं है तो plus delta C by C, plus what is the power of D, three by two, तो मल्टीप्लाई कर लो, और डी का रिलेटिव एरर क्या होगा, डेल्टा डी बाय डी। तो ये आपको दो नंबर में ऐसा एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है।